छोड़ रहा हूं mutual fund, ये कहानी थी किसकी गोपाई, ऐसा example किसी YouTube कहीं चैनल में आपको नहीं मिलने वाला, मैं आपको खेर बता दे रहा हूं, तो ये शरी जरूर देखो, क्योंकि अगर आपने ये समझ लिया न, तो mutual fund का पूरा सारान साब समझ जाओ, ये हुआ यहाँ, boom, मै आपको कहता हूं, कि आप अगर अच्छे small cap, mid cap में इन्विस्ट कर रहे हो, थोड़ा सा बहाव पानी में कम रहेगा, अगर आपने में इन्विस्ट कर दूँ, तो तीनों की कहानी सुनो, अलग-अलग fund में इन्विस्ट करेंगे, तो एक उनका बंदा बहुत स्मार था, अनलिस्ट था तो रहां को दोस्त, वो ऐसे बात करता है, ओके, I know that I have to invest, you know, I believe that, you know, I have to invest in the Indian economy, and after long time, I'll get these funds, so, better I'll spend maximum, you know, my investment in index fund only, मतलब साब वो कह रहा है कि सब मैं केवल index fund में इन्विस्ट करूंगा, दूसरा वाला क्या बोलता है, दूसरा वाला बोलता है, देखो यार, मुझे जादा idea तो नहीं है, लेकिन मैं थोड़ा सा ना मुझे डर लगता है, मैं थोड़ा सा ना large cap company जो होती है, मैं उसमें invest करूंगा, और थोड़ा थोड़ा मैं index fund में invest करूंगा, सुना है, mutual fund में डर लगता है, long time में पैस से गरबड हो जाता है, बहुत सार लोगों ने बहुत सारा loss किया है, ये दूसरी दोस कहता है, तीसरा कहता है, यार मुझे तो बिल्कुल भी idea नहीं है, ज्यादा दिमाग में समझ में आता नहीं है, मैं तो सोच रहा हूँ थोड़ा बहुत small cap में डालू, थोड़ा mid cap में डालूँगा, जाता नहीं तो थोड़ा flexi cap में डालूँगा, ऐसे तिनों दोस्त बात कर रहे थे, तो तीनों दोस्त बात करने का उनको क्या राई दी, देखो, उन्होंने राई दी कि भाई साब small cap में पैसा डालोगे तो डूब जाएंगे बच्चो पैसा मट डालना small cap में पैसे डूब जाएंगे तुम्हारे market एक बार crash हुआ तुम्हारे पैसे गए काम से फिर मत बोलना कि दादा जी ने नहीं बताया तो कुछ लोग वहाँ खड़े थे बोलते है mid cap ठीक है यार बढ़िया है mid cap mid cap में इंवेस्ट करो safe रो तंदूस रो कोई दिक्कत वाली बात नी केवल mid cap में इंवेस्ट करने का समझ गए ना तो कुछ लोग और लोग थे large cap वाले बोलते भाई साब मिझे लगता है large cap में डालना जी बड़ी company है पैसे डालो tension की बात नी है अराम से बिंदास हो तो कुछ लोग large cap company है पैसे डालने अब कुछ लोग और बढ़िया थे index fund वाले बेटा यही पैसा डालने का हमारा India ग्रो कर रहा है ना यह 10 साल हम सब की हैं लेकिन करते हैं अपने मन की हैं तो आज की वीडियो में देखना है बड़ा interesting साथ data रहेगा कि 1 लाख रूपए डाल के छोड़ दिया गया और यह invest किया गया कब 2018 में 2018 में 1 लाख रूपए डाल के छोड़ दिये 3 दोस की कहानी एक बड़ा smart analyst English speaking भाई साब दुसरा थोड़ा सा डरवाला आदमी क्योंकि MNC में काम करता है जिम्मेदारी है बहुत है तीसरा भाई साब IC बन्दा है वो तो चलो ठीक है हमने थोड़ा risk हम ले सकते हैं कोई tension नहीं भाई साब risk हम थोड़ा बहुत ले सकते हैं तीनों की कहानी देखो तीनों की कहानी में देखोगे कि भाई साब difference किसमें जादा आनेगा बड़ा मज़ा आने वाला है तो चैनल पहली पर आयो subscribe ज़रूर कर लेना notification click on कर देना so that videos जब भी आया आपको तुरंत में ले राइट स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो देखो तीनों की कहानी एक लाग रुपे डाला गया एक लाग रुपे डाल के देखो क्या plan हुआ इनका क्योंकि एक लाग रुपे डाल के तीनों उने लमसम किया है बसर यहां यहां उने mutual fund में लमसम किया है और लमसम करने के बाद देखो क्या नतीज़ा आता है क्योंकि एक लाग रुपे को हो सकता है कि चार हिसो में divide किया गया हो सकता है दो हिसो में यह हमें नहीं पता है लेकिन चलो देखते हैं कि long time में पैसा कहां बना है, कहां लोगों ने ज़्यादा पैसा कमाया है, क्या जो लोग डरे थे, literally उने mutual fund छोड़ दिया, क्या ऐसा समय आया, कि सब उस समय कुछ option नहीं था, पैसे निकालना पड़े पूरे, चलो देखते हैं, बड़ा interesting data रहेगा, एक हमारे साब इंग्लिस speaking वाले थे बाई साब, जो जिनका नाम Johnny है, थोड़ा बड़ा high five बड़ा बात कर रहे थे, तो Johnny साब, Johnny साब ने एक लाख रुपए index fund में डाल दिया, कोई टेंशन नी बहुत सारे निपॉन का, अपना nifty fifty का, बहुत सारे नोंने index fund करके, mix करके डाल दिये, एक लाख रुपए डाल दिया, राकेश ने भी डाल दिया, राकेश जो है, वो कुछ large cap company लिया, कुछ index fund लिया, दोनों mix करके डाल दिया, भाई साब जो गोपाल था, छोटे शहर का लड़का था, उसने डाल दिया, small cap में, mid cap में अपने एक लाख रुपए डाल दिया, लम यह कहते थे, बेटा, small cap में मत डालना, उनके उपर चड़ गे, मैं तुस्से कहता था, small cap में पैसे मत डालो, तुने पैसे गवा दिये, एक लाख रुपए के साब 80,000 हो गए, अब बोलो, एक लाख के 80,000 हो गए, वही large cap meet के वाला बंदा, राकेश बहुत खुश था, बोल the country is growing, economy is growing, you know, and the infrastructure, railway defense, definitely there should be boom, दुनियावर की बात है, ऐसी बात है कि यह दोनों उनके सामने चुपर है, क्योंकि मामला सा, COVID का, COVID के मामले में, देखो, इसका 1,32,000 हो ता, कहां उसका 80,000 हो ता, यह कहानी देखते जाना, यही अंतर होता है, जब हम लोग mutual fund लेते हैं, small cap, mid cap, large cap में tension बनी रहती है, कि कौन सा select करें, राइट, अब देखो, कहानी बदला हो आया, चार साल बाद भी, जब आपस में दोनों मिले, ऐसी चाय पे मिले, तेरा कितना है, मेरा 1,57,000 हो गया, राकिस बोलता है, मेरा 1,32,000 हो गया, और गोपाल, गोपाल की हालत खराब होई, और गोपाल ने बोला, मेरा तो मन कर रहा है, मैं छोड़ दू यही, तुम लोग सही थे यार, तुम लोग अच्छी पढ़ाई लिखाए कि, तुम लोग mutual fund को समझे, alpha, beta, gamma, सब कुछ अच्छे समझे यार, standard deviation, तुम लोग जानते हो, मैं तो कुछ जानता ही नहीं हो यार, अच्छा हुआ, मैं तो छोड़ रहा हो mutual fund, यह कहानी थी किसकी, गोपाल की, काफी लोगों ने मनाया, वीडियोस देखे, चलो थोड़ा motivation आया, पैसे, क्योंकि कम थे, अब एक लाक एक हजार हुआ है, तो दो साल में तुझे कुछ नहीं मिला फिर तक तो, तो यहां छोड अब बहुत मन ता छोड़ने का, अपने आप उसने बहुत रोका, क्योंकि अब वो पैसा निकालना अब इसके बड़ी challenge था क्यार, पैसे निकाल को लोगों को क्या जवाब दूँगा, तो रहे गया, किसी तरह रुख गया वो, चलो, निकल गए चार साल किसी तरह, COVID के किसी को भी ले लोगे, बहुत सारे small cap पूरी तरह खतम हो गया, बहुत माइनस में है, COVID के बाद भी कुछ अच्छे small cap ने परफॉर्म दिया है, तो भाई साब इनको गोपाल को सुरू में पता नहीं था, बाद में थोड़ा बहुत उनने changes किया small cap में, अब देखो आगे कहा कहानी क्या हुआ, क्योंकि small cap के साथ या mid cap भी था इनका, थोड़ा वो support कर गया, वो mid cap, चलो, अब कहानी 6 साल बाद क्या हुआ, 6 साल बाद भाई साब, विद्ध हो गया, war जैसे हो रहा है अभी, उसी तरह एक युद्ध की फिर गुंजाईश हुई, युद्ध हुआ, में war हो गया, अब war में आपको पता है, global issue होता है, global issue कारण कहानी ऐसी हो गए, इसर इनके पैसे minus हो गए, अब इनकी हालत बहुत ज़्यादा खराब हो गई, किसी तरह ये वाईसा 20,000 एक्स्ट्रा हुआ, लेकिन सर, हमारा analyst, अंग्रेजी medium वाला बंदा, टॉप पे था, 1, 1,88,600, एक लाग का 1,88,000 बन गया, ये लंसन कल्कुलिटर में ने यूज किया है, तो आप देख लेना वो सब डिटेल में आरग से, लेकिन आप लोग को समझाने का तरीक है, कुछ लोग डर जाते हैं, डर के छोडने कोईश करते हैं, छोडना कितना सही रहता है ये भी और अभी वीडियो खतम होते होना तो पता चलेगा कि मैं आपको एक सेम एमसी का तीन अलग अलग कैटीगरी के मुचल फंड का रिटन दिखाने वाला हूँ, तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि बैटर क्या रहता है, एक लाग असी जा डालना, इंडेक्स एक लाग असी अफ्टर 12 यर्स, लगाटा 12 यर्स, इंडेक्स परफॉर्म अच्छा कर रहा था, 12-13% इंडेक्स आपको दे देता है, तीक है, अब इंडेक्स पेंड लगा तार 12 सालों में, इंडेक्स पेंड 4,89,000 बन गया, इनका लार्ज एन इंडेक्स एनका 6,86,000 बन गया, ये हुआ बूम, मैं आपको कहता हूँ, कि आप अगर अच्छे small cap, mid cap पे invest कर रहे हो, थोड़ा सा बहाव पानी में कम रहेगा, आपको लगेगा कि यार, ये uncertainty है, अभी मैं क्या करूँ, मामला ऐसा है कि पैसे निकाल लो, क्योंकि आपके पैसे भी धिरे-दिरे कम होते जाते हैं, और expense ratio चेक किया, और आपने चेक किया भाईसा मैं direct mutual fund कर रहा हूँ, regular नहीं कर रहा हूँ, इतना चीज़ आपने चेक करके किया, बस इतना ही, इससे ज़्यादा नहीं किया, छोटे small city में हो, आपने किया, लेकिन समय बदलता गया, और 12 साल बाद, small cap, mid cap, जिस तरह लगातार perform क पहुँचे, 6 पहुँचे, 10 पहुँचे, 15 साल बाद, 6,85,000 रिन की value हो गई, 7,14 सहब यहां से देखो, यहां से तो इनके punk लग गए है, मैं आप लोगो क्यों कहता हूँ, मैं आप से हमेशा request करता हूँ, कि अगर आपने small cap, mid cap की quantity जादा लिये, सर, wait करो, डरो नहीं, wait करो मैं हमेशा कहता हूँ, कुछ लोग comment section में कहा रहे थे, सर आप दराते हो, भाई साब आपने मेरे ये वीडियो तर तो नहीं देखी होगी, कि मैं आप लोगो motivate भी करता हूँ, मैं आपको हमेशा मना करता हूँ, quit मत करना, मत छोड़ना, कुछ भी करके डटे रहना, market गिरत औ और लमसम करो, market गिरत और अच्छे share खरीदो, मैं हम लोग से ये कहता हूँ, ये नहीं कहता, अब देखो market की update तो आपको दे नहीं पड़ीगी, market में क्या हुआ, अब इनकी value पहुँच गई, लगबग 12 लाग पहुच गई, आज वो एक लाग दो लगा के छोड़ दिया थ में, after few years, 20 साल बाद कहानी देखो, भाई साब जो केवल, जो ध्यांदे न मेरी बाद, जो केवल index fund में invest किये थे, वो पहुच पाए 12 लाग, large index fund 16 लाग, जो भाईया, small cap, mid cap में छोड़ दिया थे 1 लाग रुपे, after 20 years, उस value होगे, ये लगबग 27 लाग, 17-18% का return मैंने यहा लूग क्या होगी सर, सर अगर FD में invest किये ना, तो कहीं के नहीं रह जाओगे आप, कहीं के नहीं रह जाओगे, आपकी FD माइनस की माइनस बहुच जाएगी, 6% तो महंगाई है, हर साल इसले SIP करते हो, तो मैं कहता हूँ, जितनी महंगाई है, उतना percent आप increase कर अपनी SIP, 10 percent at least increase करना चाहिए, तो moral of the story, अगर जिनोंने अब तक वीडियो देखी है, सर आपको सलाम, कमेंट से ने मेंशन करना कि सर, यहां तक मैंने वीडियो जरूर देख ली है, और क्या सीखने को मिला, जो आपको सीखने को मिला है ना, most important चीज, यह कहीं वीडियो में, कहीं नहीं मिले रहा है, ऐसा example किसी YouTube कहीं चैनल में आपको नहीं मिलने वाला, मैं आपको clear बता दे रहा हूँ, तो यह शरी जरूर देखो, क्योंकि अगर आपने यह समझ लिया ना, तो mutual fund का पूरा सारान से आप समझ जाओगे, फिर आपको डर नहीं लगेगा कि market में क्या होता है, small caps से निकल के mid cap में चला जाओ, कुछ लोग बोलते हैं कि shift कर दो mutual fund, उन लोग के लिए भी कहानियत, more of the story, sir, ज़्यादा समझ दार होना भी बेखूपी है, just like, जो पहला बंदा थैनलिस्ट था, अंग्रेजी मेडियम, ज़्यादा समझ दार होना भी, sir, बेखूपी है, अगर मालू में कि आगे भी कैसा होगा, ठीक है, zero risk, अगर आप risk नहीं लेना चाहते, बिलकुल भी risk नहीं लेना चाहते, sir, तो मैं तो कहूंगा कि FDRD में ही invest करो, उसी में खुस रहो, इससे ज़्यादा मत सोचो, अगर life में risk नहीं लेना चाहते, risk मतलब क्या होता है, काफ़ी ल मैं डाउन था, सोचो, एक लाग की value, 60,000 पहुच गई थी, तो अगर ऐसे टाइम पे आप रुके रहे, तो मुझे लगता है, आप सबसे बड़ा योध्धा आफी हो, important है, है न, तो ये चीज है, index fund आपको अमीर नहीं बना सकता, sir, ये भी सच है, ये पूरा कड़वे सच ह सर, लेकिन बिल्कुछ सकते हैं, index fund लगातार invest करोगे, आप अमीर नहीं बन सकते, आप try करके देख लो, आज ही करके देख लो, मेरा किसी पे दवाव नहीं है, कि आपको क्या select करना है, क्या नहीं select करना है, ये सारा information आपको knowledge के लिए जा रहा है, कि सर, knowledge अगर आप ले सकते हो, तो apply करना सर, आपके हाथ में, पैसा आपका है, मैं कुछ नहीं बोलूँगा किसी को, कि आपको करना है, ये जो आर्टिकल से मैंने पढ़ा, data देखा, वो ही बता रहा हूं मैं, और देखो, चौथा आपने important point, risk reward दोनों साथ ही साथ चलते हैं, आपको पता है, अगर कु अगर आपको लेना है, mid cap भी लेना है, तो सर, wait and watch, आपको wait करना पड़ेगा, watch करना पड़ेगा, और आपका risk reward दोनों साथ ही साथ चलेगा, जितना risk उतना reward, risk नहीं होगा, reward नहीं मिलेगा, ध्यान रखना, तो risk थोड़ा बहुत आपको लेना ही पड़ेगा, अगर आप literally पैसा बनाना चाहते हो, तो, और risk taking ability is the long term always been, अगर आप risk लेते हो long term में, तो सर, हमेशा जीता आपकी होती, इसमें कोई दोराएं नहीं है, ये मैं नहीं, जितने analyst हैं, सब यहीं कहते हैं, थोड़ा बहुत risk profile आपको calculate करना पड़ेगा, और ध्यान रखना पड़ेगा, तो ह अपना आज की वीडियो के last slide में आते हैं, सर, मेरा disclaimer clear है, this is my personal opinion, I will not advise anyone to do so, you should always self analyze, मेरा personal experience, जो भी है, मेरा personal analyze है, ये मेरा personal opinion है, जो मैंने आप लोग से आज share किया है, मैं देखो यह इसी कर रहा हूँ, जिसको करना हो, करे, ना करना हो, ना करो, सर, कोई problem नहीं, आपका पै जमाने से हो गया, मैं निकला, देखो, मेरे अंदर छमता थी, मैं डटा रहा, मैं निकला नहीं, पता नहीं, आप लोग के अंदर छमता होगी, मुझे, I don't know, the thing is that, अब मैं जो आप लोग को से बताने वाला था, कुछ लोग small cap में invest करते हैं, mid cap में, large cap में, देखो, SBI के small cap ये 10, 12, 13 सालों से उपर का डेटा है, 10 साल में, SBI small cap में 26% दिया है, mid cap में 20% दिया है, और large cap में 16% दिया है, किसमें invest करना है, सर, आपका decision है, आप देख लो, ये तीनों का return आप देख लो, 26%, 20%, 16%, SBI small cap, mid cap, large cap, decision आपका है, सर, कि आपको किसमें invest करना है, मैं बिलकुल नही था, इसलिए मैं बिलकुल नहीं कहने वाला, आपका मर्जी है, लेकिन important factor ये है, कि सर, इस वीडियो से आपको सीखने को मिलना चाहिए, कि important है, life में risk, और reward कितना important है, life में situation आएगी, war जैसे आई, life में situation आएगी, महा मारी को जो COVID जैसे आई थी, वहां आपको कैसे रहना है portfolio कैसे manage करना, ये सक्चीज रहेगी आपको, तो I hope वीडियो पसंद आई होगी, तो दिल से like करना, क्योंकि आपका like literally हमारे team को बहुत motivate करता है, इस दिल से like करना, चल पर नया है, subscribe जरूर कर लेना, बाकी मिलते हैं next, कुछ excited वीडियो के साथ, अपना ध्यान लखिएगा तक बाइबाटे केर, जय हिंद